Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आजकल बाल सफ़ेद होने की प्रॉब्लम आम हो चुकी है। बच्चे हो, बुजुर्ग हो, लेडीज़ हो या हो जेंट्स, ये प्रॉब्लम उम्र से पहले ही आने लगी है सबको। इसका सबसे बड़ा रीज़न होता है कि अपने हेल्थ और बालों की ठीक से देखभाल ना कर पाना और बिना टाइम से खाना पीना, जंक फूड्स खाना, हेल्दी चीज़ें ना खाना, दूध और मौसमी फलों का सेवन ना करना और ज़्यादातर स्ट्रेस लेना, ये सभी बहुत ही बड़ा रीज़न होते हैं हमारे सफ़ेद बालों का। ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जिससे हर कोई काफ़ी ज़्यादा परेशान है और इसका सोल्यूशन भी काफ़ी महंगे हैं। काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज़ ये दावे करती हैं कि सफ़ेद बालों को ट्रीट करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। आपको ये ऑयल डाई का यूज़ करना है और बस आपके हो गए बाल काले, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। मगर नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर आप कोई भी केमिकल वाली चीज़ यूज़ करते हो तो वो आपको नुकसान ही देती है, साइड इफ़ेक्ट दिखाती है। कभी कभार हम ये सोचते हैं कि इतनी चीज़ें कौन यूज़ करेगा, एक महीने में 2 महीने में असर आएगा और जब तक हम इसका यूज़ करेंगे तभी असर आएगा। मगर हाँ, ये इफ़ेक्टिव है और ये नेचुरल है। और अगर आप कोई मार्केट वाली चीज़ यूज़ करते हो जैसे कि डाई या हेयर ऑयल, अपने बालों को जल्दी से काला करने के लिए, झटपट काला करने के लिए हम इन सब चीज़ों को तो यूज़ कर लेते हैं, मगर हाँ, हम ये नहीं सोचते कि हाँ इसका कितना ज़्यादा नुकसान हो सकता है, इसके कितने सारे साइड इफ़ेक्ट होंगे, आगे जाके काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी और इनके ट्रीटमेंट भी काफ़ी महंगे होते हैं और इसका फ़ायदा तो होता नहीं बल्कि इसकी जगह नुकसान हो जाता है, जो कि आपके लिए काफ़ी हार्मफुल, डेंजर साबित हो सकता है आपकी स्किन के लिए। काफ़ी सारे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं इसके। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ख़ास है। इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको अच्छी तरह से क्लियर समझ आए कि आपको कैसे क्या करना है। तो आज मैं आपको एक ऐसा कमाल का असरदार नुस्खा बताने जा रही हूँ। इसका इस्तेमाल अगर आप करते हो ना तो इससे ना सिर्फ आपके बाल ही काले होंगे बल्कि बाल काले होने के साथ ही साथ आपके हेयर ग्रोथ भी होगी, आपके बाल हेल्दी भी होंगे, बालों का झड़ना टूटना सब खत्म हो जाएगा, यानी कि A to Z सभी टाइप्स की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने यहाँ पे लेनी है फिटकरी। ये बहुत ही ईजिली आपको पंसारी की शॉप से मिल जाएगी। ये टुकड़ा मैंने 15 रुपये का लिया, आपको ईजिली 10 से 15 रुपये की मिल जाएगी। और आपको फिटकरी ऐसे ही यूज़ नहीं करनी है, आपको सबसे पहले बारीक इसका पाउडर बना लेना है। देखिए यहाँ पर मैंने पाउडर भी बना करके रखा है एक बाउल में, आप ये देख सकते हैं बाउल में। आप इसको चाहे तो मिक्सी में पीस सकते हैं और चाहे तो ओखली से कूट सकते हैं। यहाँ पर मैंने ओखली में इसको बारीक पीस लिया है, कूट लिया है अच्छी तरह से।
इसको अच्छी तरह से पीसने के बाद ही हमने इसका यूज़ करना है। और जो दूसरी चीज़ है वो है डाबर आंवला तेल। डाबर आंवला तेल हमारे बालों को तो शाइनिंग देने के साथ ही साथ उसको काला करने में, जड़ से मजबूत करने में, बालों को घना करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अगर आप डाबर आंवला ऑयल रेगुलर यूज़ करते हो ना, तो इससे ना सिर्फ आपके बाल हेल्दी होंगे, साथ ही साथ ये आपके बालों का कालेपन को भी बरकरार रखेगा। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसको बनाना कैसे है। तो एक खाली बाउल में आपने सबसे पहले क्या करना है, एक चम्मच लेना है फिटकरी। दोस्तों इसकी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हो। अगर आपको ज़्यादा यूज़ करना है तो आप इसको डबल क्वांटिटी में ले लें, 2 चम्मच फिटकरी ले लें। अगर आपके बाल घने हैं तो इसको आप ज़्यादा ले सकते हो, और आप उनको और भी ज़्यादा घना, मजबूत और लंबा करना चाहते हो तो आप उसके हिसाब से ले सकते हो, कम या ज़्यादा। अगर आप इसे डबल क्वांटिटी में यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको 2 चम्मच लीजिए और फिर आप इसे यूज़ करिए। इसके साथ ही अब हमें जो दूसरी चीज़ यूज़ करनी है वो है डाबर आंवला ऑयल। यहाँ पर आपने 3 चम्मच डाबर आंवला ऑयल डालना है। ये हमारे बालों को सिल्की शाइनी बनाने में और ये हमारे बालों की जड़ों को मजबूत करके उसे लंबा, घना और काला बनाता है। और अब हमने इसमें जो तीसरी चीज़ डालनी है वो है विटामिन ई कैप्सूल। दोस्तों ये बहुत ही ईजिली आपको किसी भी केमिस्ट शॉप से मिल जाएगी। इसका अगर आप रेगुलर यूज़ करते हो तो ये आपके बालों को काला करता है। विटामिन ई कैप्सूल हमारे बालों को शाइनिंग प्रदान करने में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और साथ ही ये हमारे स्कैल्प की प्रॉब्लम को ट्रीट करने में भी काफ़ी हेल्पफुल होता है और प्रॉपर वे से ये वर्क करता है और उनको ठीक कर देता है। अब हम इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से आपस में मिक्स कर लेंगे और फिर ये हमारा मैजिकल रेमेडी तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, काफ़ी लोग ये पूछते हैं कि हम इस नुस्खे को कब तक यूज़ कर सकते हैं और कितने टाइम तक स्टोर कर सकते हैं, इसको बना करके रख सकते हैं और कितने टाइम तक इसको यूज़ करना है, ये ख़राब तो नहीं होगा। तो दोस्तों इसका जवाब है हाँ, आप इस नुस्खे को बना करके स्टोर कर सकते हो। आप इसे 1 महीने के लिए डाबर आंवला ऑयल के अंदर फिटकरी, विटामिन ई कैप्सूल डाल करके स्टोर कर सकते हो बहुत ही आराम से। इसे 1 महीने तक आप रख सकते हो। आपको एक बॉटल के अंदर लगभग 5 से 6 चम्मच फिटकरी अच्छी तरह से पीस करके मिला लेनी है। आप ये देख सकते हैं यहाँ पर मैंने 90 ml की छोटी बॉटल ली है। इसमें आप 5 से 6 चम्मच फिटकरी मिला करके 4 से 5 विटामिन ई कैप्सूल डाल करके इसको बना लें।
और इसे पूरे एक महीने तक के लिए आप स्टोर करके रख सकते हो। दोस्तों चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको यूज़ हम किस तरह से कर सकते हैं। इसका यूज़ हम बहुत ही ईजी तरह से कर सकते हैं। इसका यूज़ करने के लिए हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और आपने करना क्या है, आप इसे अपनी फिंगर टिप्स की हेल्प से या फिर कॉटन की हेल्प से तेल को अच्छी तरह से लगा लीजिए, अपने बालों की जड़ों में लगाइए, हल्के हल्के हाथों से 5 से 10 मिनट तक के लिए मसाज करिए ताकि ये ऑयल आपकी स्कैल्प पर अच्छी तरह से लगे और ये सफ़ेद बालों पे काम करे। ये ऑयल जब आपके स्कैल्प पे सफ़ेद बालों की जड़ों में लगेगा तो बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करेगा और आपके बालों को जड़ से काला बनाएगा। इसको आप 10 मिनट तक के लिए अच्छी तरह से मालिश करते रहिए ताकि ये आपके स्कैल्प में अच्छी तरह से लग जाए और एब्जॉर्ब हो जाए, आपके बालों को काला बनाए। प्रॉपर वे से ये वर्क करता है। इसको लगाने के बाद आपने 30 मिनट तक के लिए ऐसे ही अब छोड़ देना है। उसके बाद अपने फेवरेट शैम्पू से हेयर वॉश कर लेना है। सबसे अच्छा तरीका है कि आप नहाने से 1 घंटा पहले इसे अपने बालों की जड़ों में लगा लें, अच्छी तरह से मसाज कर लीजिए और 1 घंटे बाद आप अपने किसी भी फेवरेट शैम्पू से, किसी भी हर्बल शैम्पू से वॉश कर लीजिए। दोस्तों एक और बात, बालों का सफ़ेद होना इतनी आसानी से नहीं होता। बालों को सफ़ेद होने में थोड़ा टाइम लगता है। इसी तरीके से बालों को काला करने के लिए भी आपको थोड़ा धैर्य रखना पड़ेगा, सब्र रखिए। आप इसको 15 से 20 दिनों तक यूज़ करिए और फिर आप खुद ही देखिएगा कि आपके सफ़ेद बाल जड़ से काले होने लगे हैं। वैसे अगर आप इसको वीकली 3 से 4 दिन यूज़ करते हो तो इसका असर आपको 5 से 10 दिनों के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। आप इसका लगातार यूज़ करते रहिए ताकि आपके बाल हमेशा मजबूत रहे, हमेशा काले, घने और लंबे बने रहे और इसकी शाइनिंग हमेशा बरकरार रहे। यह आपकी डेंसिटी यानी कि गंजेपन भी हमेशा के लिए दूर करता है। तो इसको जो यूज़ करें और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए, कमेंट करिए, मुझे बताइए आप। तो I hope दोस्तों आप सबको आज की वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो भर भर के लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फैमिली, फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को, जिससे कि उनको भी इसका फ़ायदा हो सके, वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। और न्यू है तो सब्सक्राइब करें, साथ में ही नोटिफिकेशन बेल दबाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि अगर मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए, क्योंकि मैं इसी तरह से आपके लिए नेचुरल और इफेक्टिव वीडियो शेयर करती रहूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे न्यू और अच्छी इफेक्टिव वीडियो के साथ। Till then take care and thanks so much guys for watching this video. Bye bye.